साइक्लोजी की एक रिसद से पता चला है कि जब कोई आपको दिल से याद करेगा तो उसका पता आपको कुछ इस तरह से चलेगा कि आपका मन बेचैन होने लगेगा और अचानक वही शक्ष बार-बार याद आने लगेगा दोस्तों या कड़वी सच्चाई है कि लड़कियों के दुख या फिर दर्द अधितर लोग सुनने को तैयार हो जाते हैं और मदद भी करते हैं लेकिन यही बात किसी मर्द की हो तो कोई ध्यान नहीं देता मनोविज्ञान के अनुसार लोग आपके बारे में कुछ अच्छा सुनने पर कम यकीन करते हैं लेकिन भुना सुनने पर तुरंद यकीन कर लेते हैं मनोविज्ञान के अनुसार अगर किसी पुरुस को किसी बात से तकलीफ पहुँचा हो तो वो उसे भूल जाता है पर माफ नहीं करता लेकिन अगर किसी महिला को किसी के बात से तकलीफ पहुँची हो तो वो उसे माफ तो कर देती है पर भूलती नहीं यदि आप किसी को अपने लक्ष बता देते हैं तो आपके सफल होने की संभावना कम हो जाती है इसके विपरीत आप जितना अधिक अपने लक्ष को गुप्त रखते हैं आपके सफल होने की संभावना उतनी ही जायदा होती है अधिकतर लोगों को अपना सबसे पसंदीदा इसलिए पसंद होता है क्योंकि वह उसके जीवन के किसी असल घटना के साथ जुड़ा होता है आप अपनी भावनाओं को जितना अधिक चुपाओगे दूसरे व्यक्ति के लिए आपको समझना उतना ही मुश्किल होता जाएगा और ऐसे में दूसरे व्यक्ति के साथ आपका संबंद ज़्यादा दिनों तक नहीं चल पाएगा साइकलोजी के अनुसार इनसान को सबसे बहतरीन फिलिंग्स तब आती है जब उसे पता चलता है कि वह किसी इनसान के लिए स्पेसल है या उसकी कोई वास्तव में केयर करता है अगर एक लड़की एकदम कुछ दिनों से चुप हो गई है इसका मतलब या है कि उसके साथ उसकी उमीद के विपरीत किसी ने जरूर कुछ बहुत ही ज़्यादा गलत किया है जिसके कारण वह अंदर ही अंदर खुद को खो चुकी है हमारा मन केवल प्रतेक व्यक्ति पर एक बार पूर्ण विश्वास बनाए रखता है और अगर वह विश्वास एक बार तूट जाए तो उसके बाद उसे फिर कभी भी पहले जैसा विश्वास नहीं होता साइकलोजी के अनुसार ऐसे लोग जो दूसरों की बात पर जल्दी भरोसा कर लेते हैं उन लोगों का हिर्दय काफी कुमल होता है वह अपने जीवन में बड़े फैसले नहीं ले पाते इसके साथ ही सबसे ज़्यादा धोके बाजी भी इनहीं के साथ होती है मनों विज्ञान कहता है कि जिन लोगों की आँखें गहरी होती हैं वैसे लोग खेलने में ज़्यादा अच्छे होते हैं और जिन लोगों की आँखें हलके रंग की होती हैं वैसे लोग योजना बनाने में काफी माहिर होते हैं दोस्तों यदि आप चाहते हो कि आपकी बातों को कोई न भूले तो आप अपनी बातों को एक कहानी के तौर पर बताएं क्योंकि कहानियों को इनसान जल्दी और लंबे समय तक याद रख पाता है साइकलोजी के अनुसार सच्चे दिल के लड़के या लड़कियां किसी के काम को ना नहीं कह पाते यदि वह किसी काम को ना कह भी देते हैं तो अंदर ही अंदर उन्हें खुद में बहुत दुरा महसूस होता है मनुविज्ञान कहता है कि लड़कियां कभी भी लड़कों से अपने आफेयर के बारे में बात करना पसंद नहीं करती हैं क्योंकि लड़कियां हमेशा अपने कुछ खास पलों को अपने तक ही सीमित रखती हैं अगर वह लड़कों से इस बारे में बताती भी हैं तो वो पूरी तरह से सच नहीं होता है